Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के बारे में जानेंगे। सरकार किसानों की मदद करने के लिए और उनकी आय में वृद्धि करने के लिए तरह तरह की योजनाएं लेकर आती है और किसानों को इन योजनाओं का लाभ समय समय पर मिल सके, इसके लिए सरकार कुछ स्कीम में बदलाव भी करती रहती है। उन्हीं में से एक योजना है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। इस योजना को लेकर गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है, तो इसी के बारे में हम जानेंगे। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को अगस्त 2017 में शुरू किया गया था। इस योजना के तहत कृषि आधारित कामों को बढ़ावा दिया जाता है। इसके साथ ही इस योजना का मकसद है कि बड़े पैमाने पर किसानों को इसका लाभ पहुंचाया जा सके। सरकार ने इस योजना के तहत 4,600 करोड़ रुपए आवंटित कर इसकी अवधि को मार्च 2026 तक के लिए बढ़ा दिया है। इससे पहले 2020 तक इस योजना के तहत 6000 करोड़ रुपए खर्च करने की योजना थी। इसके बाद इसमें 4,600 करोड़ रुपए और जोड़ दिए गए और ये योजना 2026 तक बढ़ा दी गई है। आगे जानते हैं कि किसान इस योजना का किस तरह से लाभ ले सकेंगे। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के तहत सरकार खेती में हुए अनाज को सही तरीके से दुकानों तक पहुंचाने के प्रबंधन और आधुनिक बुनियादी ढांचे के निर्माण में मदद करती है। इस योजना के द्वारा सरकार किसानों को अपने पैदावार को सही तरीके से बेचने का प्रबंधन देती है। इस योजना की मदद से भारत में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र के विकास को तेजी मिली है। इससे किसानों को अपनी पैदावार बेचने का सही मौका और दाम मिलेगा। इससे किसानों के लिए नए रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। आपको बता दूं कि सरकार प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना से अपना ये लक्ष्य पूरा करना चाहती है कि एक ऐसा डायरेक्ट रिटेल आउटलेट यानी फसल फार्म गेट बनाया जाए जिससे किसानों के खेत से अनाज जल्द से जल्द दुकानों तक पहुंचाया जा सके, जिससे सही मूल्य भी मिले और कृषि सेक्टर में होने वाली बर्बादी को भी कम किया जा सके और खाने की चीज़ों की प्रोसेसिंग की स्पीड को बढ़ाया जा सके, जिससे निर्यात को बढ़ावा मिलेगा। ये योजना एक व्यापक योजना है जिसमें मंत्रालय की चल रही योजनाओं जैसे एकीकृत cold chain, value addition infrastructure, food safety and quality insurance, agro processing clusters के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, ऑपरेशन ग्रीन्स का निर्माण और विस्तार शामिल है।
इसमें और भी चीज़ें शामिल हैं, जैसे 100 परसेंट एफ खाद्य उत्पादों के विनिर्माण में स्वचालित मार्ग यानी ऑटोमेटिक रूट के माध्यम से 100 परसेंट प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसे हम एफडीआई कहते हैं, तथा भारत में उत्पादित या निर्मित खाद्य उत्पादों से संबंधित उत्पादों के संबंध में ई कॉमर्स के माध्यम से खुदरा व्यापार करने के लिए सरकार से अनुमोदन के तहत 100 परसेंट एफ की अनुमति दी गई है। खाद्य प्रसंस्करण कोष यानी खाद्य प्रसंस्करण परियोजनाओं को सस्ते ऋण प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, जिसे NABARD कहते हैं, इसके साथ मिलकर 2000 करोड़ रुपए का एक विशेष कोष बनाया गया है। इसको पीएसएल के तहत वर्गीकृत भी किया गया है। खाद्य एवं कृषि आधारित प्रसंस्करण इकाइयों को और कोल्ड चेन अवसंरचना को प्राथमिकता प्रा, प्राप्त क्षेत्र ऋण, जिसे प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग यानी पीएसएल कहते हैं, इसके लिए कृषि गतिविधि के रूप में वर्गीकृत किया गया है। और राजकोषीय उपाय के बारे में बात करें तो नई खाद्य प्रसंस्करण इकाइयों के लिए लाभ पर आयकर में 100 परसेंट छूट जैसे राजकोषीय उपायों एफपीओ द्वारा 100 करोड़ रुपए के वार्षिक टर्नओवर से प्राप्त लाभ से 100 प्रतिशत आयकर छूट को कृषि के बाद फसल मूल्य संवर्धन जैसी गतिविधियों के लिए अनुमति दी गई है। यहाँ पर आप और भी चीज़ें देख सकते हैं जिससे किसानों को कई लाभ प्राप्त होंगे। इससे पहले यानी 2016 में कृषि समुद्री प्रसंस्करण और कृषि प्रसंस्करण समूहों का विकास या संपदा नामक एक अम्ब्रेला योजना शुरू की गई थी, जिसे वर्ष 2016 से 2020 की अवधि के लिए 6000 करोड़ रुपए के आवंटन के साथ लागू करने का प्रस्ताव था। वर्ष 2017 में सरकार ने संपदा योजना नाम बदलकर प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना कर दिया है। इस योजना का उद्देश्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमता के निर्माण को बढ़ाना, कृषि में आधुनिक तकनीक को बढ़ाना, अनाज के बर्बादी को कम करना। इस योजना से किसानों और उद्यमियों की सहायता के लिए सहायता अनुदान के रूप में क्रेडिट लिंक्ड वित्तीय सहायता दी जाएगी। इस योजना से देश भर में बहुत किसानों को लाभ मिलेगा। तो ये थी पूरी जानकारी प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.